हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ही YouTube channel Rajneesh Shukla entertainment में। दोस्तों आजकल तो आप लोग देख ही रहे हैं कि वो एक पंकज सिंह करके लड़का था जिसने Khesari Lal Yadav की बेटी पे गंदा गाना गा दिया था, जो कि बेहद शर्मनाक काम था। तो उस लड़के को बेहद बुरी तरीके से पीटा गया। तो मैं उसके सपोर्ट में हूँ कि उसको पीटा जाना चाहिए, लेकिन उसके खिलाफ केस भी हो गया। मैं उसके भी सपोर्ट में हूँ कि उस पर केस होना चाहिए, लेकिन जिस बंदे ने केस किया, जो बंदा आकर के नेता बन रहा है, बहुत गुस्से में हो रहा है, तेरे को जान से मार देना चाहिए, ऐसी ऐसी बातें कर रहा है, जिसका नाम है Khesari Lal Yadav. वो बात कर रहा है कि मेरे पास बहुत पैसा है। पैसा तेरे को दिया किसने? तेरे को स्टार बनाया किसने? यहाँ की पब्लिक ने। चलो भाई लोग, जो आप लोग वीडियो देख रहे हो, जितने भी दर्शक हो, भोजपुरी समाज के जो भी दर्शक इस वीडियो को देख रहे हैं या हिंदी वाले देख रहे हैं, ईमानदारी से बताइएगा कि Khesari Lal Yadav ने कितने सही गाने गाए हैं। अरे वो चाची की बाची सपनवा में आएगी, वो गाना आपने सुना होगा ना। चाची की बाची का मतलब होता है चाची की बेटी, चाची की बेटी मतलब बहन। मतलब ऐसा ऐसा ये लोगों के माइंड में डाल रहे हैं कि ऐसी ऐसी सोच लाओ, मतलब खुद वैसा गाना गाएं तो कुछ नहीं, मतलब हम करें तो रासलीला, तुम करो तो करेक्टर ढीला। मतलब Khesari Lal Yadav ने भोजपुरी में इतनी वाहियात, इतने गंदे गाने गाए, इतने गंदे गाने फैलाए, उनके गानों को मतलब फैमिली के साथ देखना शर्मनाक काम हो जाता है। जो भी मॉडल रहती है, एक्ट्रेस रहती है, पता नहीं कहाँ कहाँ क्या क्या किस किस जगह पे ये हाथ लगाते हैं या उस तरीके की अश्लीलता फैलाते हैं। आज वो बंदा अपने आप को बहुत साफ सुथरा छवि वाला व्यक्ति कहता है, कहता है कि इसके खिलाफ केस, इसको जान से मार देना चाहिए। I know that कि वो लड़का गलत था, गलत है, उसके साथ जो हुआ बिल्कुल सही हुआ, लेकिन मिस्टर Khesari Lal Yadav, तुमने भी कुछ सही नहीं किया। तुमने भी कोई इतने दिन तक भोजपुरी इंडस्ट्री में झंडे नहीं गाड़े कि भोजपुरी का नाम आसमान में पहुंचा दिया। तुमने भी वही गंदगी फैलाई और उस गंदगी के चलते आज जरिए आज यहाँ तक पहुंचे। तुम्हें भी उसी तरीके से पीटना चाहिए, तुम्हारे खिलाफ भी केस करना चाहिए। एंग्री हूँ क्योंकि एंग्री होना हमारा जायज है। इस भोजपुरी इंडस्ट्री में कितनी गंदगी फैल रही है, यहीं से हो सकता है कचरा साफ होने का एक एजेंडा उठ गया हो। हो सकता है कि अब जनता जागरूक हो जाए। हो सकता है जिस पब्लिक ने अभी तक खेसारी लाल जैसे लोगों को प्यार दिया, इन पंकज सिंह की वजह से, इन खेसारी लाल की वजह से, अब ऐसे लोगों को इंडस्ट्री से बाइकआउट कर देना चाहिए, ऐसे लोगों को रिजेक्ट कर देना चाहिए, ऐसे लोगों के गाने, ऐसे लोगों की फिल्में देखनी ही नहीं चाहिए।
तो अगर आप लोगों को हमारी बातों में बिल्कुल थोड़ी सी भी सच्चाई लग रही है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में हमारा सपोर्ट करिए, और अगर मैं गलत हूं तो आप वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि रजनीश भाई आप गलत हैं। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि अब सुधर जाओ आप लोग। इस प्रकार की अश्लील भोजपुरी फिल्में जो समाज में नकारात्मकता पैदा करती हैं, अश्लील गाने जो समाज के युवा को बर्बाद करते, वो गाना तो आपने आ, सुना ही होगा कि आ, तेरा बेटा हूँ मैं खून का कर्ज निभाऊंगा, होली में दारू लाऊंगा, पापा के संग दारू पीऊंगा, पापा को दारू पिलाऊंगा। उस पर मैंने बहुत पहले जब वो सॉन्ग आया था तो रिएक्शन वीडियो बनाया था। मतलब बेटा खून का कर्ज तब निभाएगा जब वो अपने पापा को दारू ला के पिलाएगा। मतलब हद हो गई यार Khesari Lal Yadav, बिना सिर पैर के यार गाने बनाते हो और फिर कहते हो कि अश्लील कौन है कौन नहीं है। देखो वो बंदा गलत था, उसने गलती करी, बिल्कुल मैं उसके सपोर्ट में हूं कि उसके साथ ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन जब कोई चोर सीना जोरी करके बोलता है कि मैं सही हूं, मैं चोर नहीं हूं, बेटा तब बहुत बुरा लगता है, दिल से बुरा लगता है। वही हो रहा है। Khesari Lal Yadav, तुम्हारी औकात तो पब्लिक दिखा ही देगी कि तुम कितने पानी में हो, तुमने क्या क्या भोजपुरी इंडस्ट्री में कंट्रीब्यूशन किया है। तो तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, आप लोग सभी लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि क्या मैंने जो बोला है वो गलत बोला, अगर गलत बोला तो क्या गलत बोला, सही बोला तो क्या सही बोला। बाय बाय, जय हिंद जय भारत।